जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय धनतेरस त्योहार की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको धनतेरस के त्योहार से संबंधित बड़ी विशेष जानकारी देने जा रहे हैं। आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको बताएंगे कि धनतेरस के त्योहार के दिन सायकाल में जो विशेष तेरह दीपक जलाए जाते हैं वो किन किन देवताओं के लिए जलाने चाहिए और किस किस स्थान पर उन दीपकों को रखना उचित होता है। और इसके बाद हम आपको ये भी बताएंगे कि धनतेरस के त्योहार के दिन विशेष रूप से जो चार बत्ती वाला बड़ा दीपक यमराज के लिए जलाया जाता है वो किस विधि से जलाना है, उस दीपक को कहाँ रखा जाता है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। इसी वीडियो में हम आपको वो छोटी सी कथा भी सुनाएंगे जिसमें स्वयं यमराज जी ने अकाल मृत्यु से बचने का उपाय बताया था, वो कथा भी आपको सुनाई जाएगी। तो सबसे पहली बात यह है कि हमारे हिंदू धर्म में धनतेरस के त्योहार का विशेष महत्व बताया गया है। धनतेरस का त्योहार दीपावली से दो दिन पहले आता है। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि को धनतेरस का परम सुंदर त्योहार मनाया जाता है। तो इस वर्ष धनतेरस का त्योहार 10 नवंबर दिन शुक्रवार को मनाया जा रहा है। त्रयोदशी तिथि का आरंभ 10 नवंबर दिन शुक्रवार को दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट पर हो जाएगा और त्रयोदशी तिथि की समाप्ति 11 नवंबर दिन शनिवार को दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट पर हो जाएगी। धनतेरस का त्योहार सायंकाल का त्योहार होता है। साय के समय विशेष रूप से दीपक जलाए जाते हैं। इस कारण जो धनतेरस का त्योहार है वो 10 नवंबर दिन शुक्रवार को ही मनाया जाएगा। तो सबसे पहले हम आपको ये बता रहे हैं कि धनतेरस के त्योहार के दिन जो सायंकाल में विशेष रूप से तेरह दीपक जलाए जाते हैं वो किन किन देवताओं के लिए जलाने हैं, किस किस स्थान पर उन दीपकों को रखना है और उसके कौन से नियम हैं, कौन सी विधि है, सारी जानकारी हम आपको यहाँ पर अब देने जा रहे हैं। तो धनतेरस के त्योहार के दिन जो विशेष तेरह दीपक जलाने हैं उसके बारे में सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि दीपक सीधा धरती पर नहीं रखे जाते, भूमि पर नहीं रखे जाते। इसके लिए आप दीपक रखने से पहले वहां पर आप चावल रख दीजिए या फिर आप रंगोली वाले रंग भी रख सकते हैं। धरती पर कोई भी दीपक सीधा नहीं रखा जाता। तो आप थोड़े से चावल पहले ले लीजिए और उन पर पीला रंग कर दीजिए। तो उन चावलों को आप धरती पर रखिए, उसके बाद आप उसके ऊपर दीपक रख सकते हैं या फिर आप रंगोली के रंग ले लीजिए, आप उसके ऊपर भी दीपक रख सकते हैं। सीधा धरती पर आपने कोई भी दीपक नहीं रखना है। अगली बात, धनतेरस के त्योहार के दिन जो आपने विशेष दीपक जलाने हैं उसमें हर दीपक के अंदर आपने एक रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का अवश्य डालना ही है। अगली बात, आपने जो विशेष तेरह दीपक जलाने हैं उन्हें आप एक बार में ही जला लीजिए। एक थाली में सभी दीपक आप जला लीजिए। उसके बाद विशेष विशेष स्थानों पर विशेष विशेष देवताओं के लिए आप उन दीपकों को रखते जाइए। तो सबसे पहला दीपक जो होता है वो गणपति जी महाराज जी के लिए होता है, गणेश भगवान जी के लिए होता है। श्री गणपति जी महाराज प्रथम पूज्य देवता हैं, सारे विघ्नों का नाश करते हैं। गणपति जी महाराज जी के लिए जो पहला दीपक जलाना है उस दीपक में आप एक रुपए का या पाँच रुपए का सिक्का अवश्य डाल दीजिए और साथ में छोटी इलायची भी डाल दीजिए। ये दीपक शुद्ध घी का होना चाहिए, अर्थात देशी घी का होना चाहिए। लेकिन मान लीजिए आप शुद्ध घी का दीपक जलाने में असमर्थ हैं तो आप सरसों के तेल का दीपक भी जला सकते हैं, लेकिन पहल वही होनी चाहिए कि शुद्ध घी का दीपक जलाया जाए। गणपति जी महाराज जी के लिए दीपक जलाने के समय गणपति जी भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, आप हमारे इस त्योहार को सफल बनावें, हमें इतनी सद्बुद्धि दीजिए कि हम आपके चरणों की भक्ति कर सकें, हमारे सारे परिवार पर आपकी कृपा दृष्टि बनी रहे, ऐसा आशीर्वाद दीजिए। तो यह दीपक आपने गणेश जी भगवान के लिए जलाना है और इस दीपक को आप अपने घर के मंदिर में जहां पर गणेश जी महाराज जी का श्री विग्रह या चित्र है, आपने वहां पर जलाकर रखना है। अगली बात, जो दूसरा दीपक आपने जलाना है वो महालक्ष्मी माँ के लिए जलाना है। महालक्ष्मी माँ धन की देवी हैं, सदा अपने भक्तों पर कृपा करती हैं। महालक्ष्मी माँ की जो पूजा आराधना करते हैं उनके जीवन में कभी भी धन संपत्ति की कमी नहीं आती है। तो ये जो दूसरा दीपक है वो भी आप शुद्ध घी का जला दीजिए। इस दीपक में भी आप एक रुपये का सिक्का या पाँच रुपये का सिक्का अवश्य डाल दीजिए। तो इस दीपक को आपने अपने घर के मंदिर में जहाँ पर महालक्ष्मी माँ का सुंदर चित्र या विग्रह है उसके सामने आपने जलाना है, वहाँ पर आप दीपक रख दीजिए। महालक्ष्मी माँ से ये प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, आपकी कृपा से ही हमें सुख संपत्ति आनंद मिलता है, आप अपनी कृपा दृष्टि सदा हमारे परिवार पर बनाए रखें। दीपक जलाते समय और प्रार्थना करते समय मन में पूरी श्रद्धा भावना होनी चाहिए, मन महालक्ष्मी माँ के चरणों में लगाना चाहिए। जो अगला दीपक आपने जलाना है वो तीसरा दीपक भगवान धन्वंतरी के लिए जलाना है। धन्वंतरी जी भगवान के लिए आपने तीसरा दीपक जलाना है। इस दीपक में आपने एक रुपये का सिक्का या पाँच रुपये का सिक्का डालना है। भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे भगवान, हम पर आप कृपा कीजिए, हमारे सारे परिवार पर आपकी कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहे, ऐसा आशीर्वाद दीजिए। तो जो तीसरा दीपक आपने भगवान धन्वंतरी के लिए जलाना है ये भी शुद्ध देसी घी या फिर आप सरसों के तेल का भी जला सकते हैं। इस दीपक को आपने अपने घर के मंदिर में रखना है। अब जो चौथा दीपक आपने जलाना है वो कुबेर देवता के लिए जलाना है। ये धन संपत्ति खजाने के देवता हैं। कुबेर जी महाराज रावण, कुंभकर्ण और विभीषण के सौतेले भाई हैं। तो चौथा दीपक आपने इनके लिए जलाना है। ये दीपक आप सरसों के तेल का जला दीजिए। अगर आपकी भावना है तो आप शुद्ध देसी घी का भी जला सकते हैं। तो यह दीपक भी आपने अपने घर के मंदिर में ही रखना है। कुबेर जी महाराज जी से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, हमें ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि हमारे घर में धन संपत्ति के भंडार भरे रहें। इसके बाद जो आपने पांचवा दीपक जलाना है वो आपने तुलसी माता जी के लिए जलाना है। यह पांचवा दीपक आप शुद्ध देसी घी या सरसों के तेल का जला सकते हैं। दीपक में एक रुपए का या पाँच रुपए का सिक्का आप डाल दीजिए। आपके घर में जिस स्थान पर तुलसी जी लगी हों उस स्थान पर आपने ये दीपक जलाना है। तुलसी माँ से प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, हम पर ऐसी कृपा कीजिए कि हमारे घर में सुख शांति आनंद बने रहें। इसके बाद जो छठा दीपक आपने जलाना है वो जल के अधिष्ठाता देवता वरुण देवता के लिए जलाना है। इसे आप किसी ऐसे स्थान पर जलाइए जहाँ पर जल का स्तोत्र हो, जैसे पानी की टंकी या जहाँ से पानी आ रहा हो। अपने घर में उस स्थान पर आपने ये दीपक जलाना है। ये दीपक आप सरसों के तेल का जला दीजिए। अगर आप चाहें तो शुद्ध घी का भी जला सकते हैं। इस दीपक में भी एक रुपए का या पाँच रुपए का सिक्का आपने डालना है। भगवान से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। इसके बाद जो सातवां दीपक आपने जलाना है वो गौ माता के लिए जलाना है। अगर आपके घर में गौ माता हैं तो उनके समीप आपने ये दीपक जलाना है। ये दीपक शुद्ध देसी घी या फिर सरसों के तेल का भी हो सकता है। दीपक में एक रुपए का या पांच रुपए का सिक्का अवश्य डाल दीजिए। गौ माता से प्रार्थना कीजिए कि हे माँ, आप में तो तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास है, हमारे परिवार पर सदा अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। इसके बाद जो आपने आठवां दीपक जलाना है वो आपने घर के ब्रह्म स्थान पर जलाना है, अर्थात मध्य स्थान पर जलाना है। प्राचीन समय में घर के मध्य स्थान पर तुलसी जी का गमला होता था या तुलसी जी का चबूतरा बना होता था, तो घर के मध्य स्थान को ही ब्रह्म स्थान कहा जाता है। तो ये जो आठवां दीपक है आपने घर के ब्रह्म स्थान पर जलाना है। इस दीपक को आप सरसों के तेल का या शुद्ध देसी घी का भी जला सकते हैं, ये आपकी अपनी इच्छा है। हर दीपक में आपने एक रुपए का या पाँच रुपए का सिक्का डालना है, तो ठीक यहाँ पर भी ये नियम लागू होगा। तो अब जो अगला दीपक आपने जलाना है वो आपने नौवां दीपक घर की छत पर जलाना है, जिसे कि आकाश दीप भी कहते हैं। घर की छत पर आपने नौवां दीपक जलाना है। इसके बाद जो आपने दसवां दीपक जलाना है वो आपने अपने पितरों के लिए जलाना है। पितरों के आशीर्वाद से ही घर में सुख संपत्ति आनंद आते हैं। पितरों के कारण ही हम इस धरती पर आए हैं, तो पितरों के लिए आपने ये दसवां दीपक जलाना है। इस दीपक को आप सरसों के तेल का भी जला सकते हैं। अगर चाहें तो आप शुद्ध घी का भी जला सकते हैं। दीपक में एक रुपए का या पाँच रुपए का सिक्का अवश्य डाल दीजिए। पितरों से प्रार्थना कीजिए कि आपकी कृपा से हम इस धरती पर आए हैं, हमें आशीर्वाद दीजिए, हमारे सारे परिवार को आशीर्वाद दीजिए कि हम सदा प्रेम भाव से अपने घर में रहें और भगवान के चरणों में हमारा मन लगा रहे। कुछ लोग तो जो पितरों के लिए दीपक होता है वो धनतेरस के त्योहार से लेकर भैया दूज के त्योहार तक प्रतिदिन जलाते हैं, तो सबकी अपनी मान्यता है। तो इसके बाद जो आपने ग्यारहवां दीपक जलाना है वो गंगा मैया जी के लिए जलाना है। हमारे हिंदू धर्म में गंगा मैया जी का बड़ा महत्व है। गंगा माँ के जल से सबको अपार सुख मिलता है, आनंद मिलता है। और हमारे हिंदू धर्म में जब भी किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो उसकी अस्थियों को गंगा जी में ही प्रवाहित किया जाता है। तो ऐसी पतित पावनी मोक्षदायिनी माँ गंगा जी के लिए ग्यारहवां दीपक जलाना है। इस दीपक को आपने अपने घर के मंदिर में रखना है। इसके बाद जो आपने बारहवां दीपक जलाना है वो पीपल देव जी के लिए जलाना है। पीपल देव साक्षात भगवान श्री कृष्ण जी का स्वरूप हैं। श्रीमद् भगवत गीता में भगवान जी ने अर्जुन को स्पष्ट बताया था कि पीपल का वृक्ष मेरा ही स्वरूप है। तो इस दीपक को आप पीपल के वृक्ष के आसपास रख दीजिए। उनसे प्रार्थना कीजिए कि इतनी कृपा कीजिए कि हमारा मन भगवान के चरणों में लगा रहे। अगर आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष नहीं है तो इस दीपक को भी आप अपने घर के मंदिर में पीपल देव जी की भावना करके रख सकते हैं, वहां पर जला सकते हैं। इसके बाद जो तेरहवां विशेष दीपक है उसे आपने पहले अपने घर के मंदिर में रखना है। एक बार घर के मंदिर में वो दीपक रख दीजिए। ये दीपक शुद्ध देसी घी का होना चाहिए। अगर आप शुद्ध देसी घी का दीपक नहीं जला सकते तो आप सरसों के तेल का दीपक भी जला सकते हैं। विशेष तो यही होता है कि हमारी श्रद्धा भावना पूरी होनी चाहिए। भगवान शुद्ध देसी घी के दीपक से भी प्रसन्न हो जाते हैं और भगवान सरसों के तेल के दीपक से भी प्रसन्न हो जाते हैं। मन की भावना अच्छी होनी चाहिए, भगवान तो मन की भावना देखते हैं। तो तेरहवां दीपक आपने पहले अपने घर के मंदिर में जलाकर रखना है। उसके बाद उस दीपक को आप अपने घर के हर कमरे में लेकर जाइए, रसोई घर में लेकर जाइए, बाथरूम में लेकर जाइए, घर की छत पर लेकर जाइए। उस दीपक को आपने अपने घर के हर स्थान पर एक बार लेकर जाना है। उसके बाद अंत में आपने वो दीपक अपने घर के मंदिर में रख देना है। उस समय परिवार सहित प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, हम सब पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखिए, हमारे घर में सुख संपत्ति आनंद का सदा वास हो, हमारा मन और बुद्धि आपके चरण कमलों में लगे रहें।
इस तरह से सपरिवार भगवान से प्रार्थना कीजिए। तो ये तो तेरह विशेष दीपकों की बात हो गई। अब जो बड़ा चार मुख वाला दीपक है, चार बत्ती वाला दीपक है, वो यमराज के लिए जलाया जाता है, वो विशेष दीपक है। उस दीपक को जलाने से घर में किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती है। वो दीपक कहाँ पर जलाना है वो हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। तो यमराज के लिए जो बड़ा दीपक, जो चार बत्ती वाला दीपक आपने जलाना है, ये वैसे तो आटे का होना चाहिए, आटे का दीपक आप बना लीजिए, लेकिन मान लीजिए आटे का दीपक आप नहीं बना सकते तो मिट्टी का दीपक आप बाजार से लेकर आ सकते हैं। वैसे भी आटे के दीपक से कई बार सरसों का तेल जो होता है वो लीक कर जाता है, तो आप मिट्टी का दीपक बड़े वाला चार मुख वाला लेकर आ जाइए, उसमें आपने चार बत्तियां डालनी है। सरसों के तेल का ही ये दीपक होना चाहिए, ये दीपक शुद्ध घी का नहीं होता, तो सरसों का तेल का ये दीपक होना चाहिए। और ये दीपक जो बाकी सभी तेरह दीपक है उन सब दीपकों के अंत में आपने जलाना है। ये उस समय आपने जलाना है जिस समय आपके घर के परिवार के सभी सदस्य घर में आ जाएं। तो धनतेरस के त्योहार के दिन रात्रि में जब घर के सब लोग घर के अंदर आ जाएं, उसके बाद आपने ये दीपक जलाना है। चार बत्ती वाले इस दीपक में आपने एक रुपए का या पांच रुपए का सिक्का रखना है। घर से बाहर दाहिनी ओर आपने ये दीपक जलाना है। घर से कुछ दूरी पर आप इस दीपक को जलाकर रख दीजिए। और जब आप ये दीपक जलाकर वहां पर रखें तो उसके बाद जब आप वापस घर आने लगे तो आपने पीछे मुड़कर नहीं देखना है, आपने सीधा घर में वापस आ जाना है। यमराज दक्षिण दिशा के स्वामी हैं, इस कारण उनका ये दीपक होता है वो दक्षिण दिशा की ओर रखा जाता है। तो आप चाहें तो आप मोबाइल पर दक्षिण दिशा को सर्च कर लीजिए, दक्षिण दिशा में वो घर से कुछ दूरी पर दीपक रख दीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आप अपने घर से दाहिनी ओर ये दीपक थोड़ी सी दूरी पर जला सकते हैं। और अगले दिन सुबह आपने ये जो दीपक यमराज के लिए जलाया है, सुबह आपने उसे वहां से उठाकर किसी और स्थान पर फेंक देना है। कुछ लोग ये गलती करते हैं कि यमराज के लिए जो दीपक जलाया जाता है उसे फिर से अपने घर में अगले दिन वापस ले आते हैं, तो ऐसा आपने भूल कर भी नहीं करना है। यमराज के लिए जो दीपक जलाया जाता है उसे अगले दिन घर में वापस नहीं लेकर आया जाता, उसे किसी कूड़े के ढेर पर फेंक देना चाहिए। तो यमराज के लिए ये दीपक क्यों जलाया जाता है, इसके बारे में स्वयं यमराज जी ने ही बताया है। वो कथा हम आपको यहाँ पर सुना रहे हैं, इस कथा को आप अवश्य सुने। छोटी सी कथा है, लेकिन इस कथा को सुनने मात्र से घर में किसी की अकाल मृत्यु नहीं होती है। तो कथा इस प्रकार है।
एक बार की बात है, यमराज ने अपने दूतों से प्रश्न किया कि क्या प्राणियों के प्राण हरते समय तुम्हें किसी पर दया भी आती है? उस समय यमदूत संकोच में पड़कर कहने लगे कि नहीं महाराज, हम तो आपकी आज्ञा का पालन करते हैं, हमें दया भाव से क्या लेना देना है। यमराज ने फिर प्रश्न किया, संकोच मत करो, यदि कभी कहीं तुम्हारा मन पसीजा है, तुम्हारे मन में दया आई है तो निडर होकर कह डालो। तब यमदूतों ने कहा कि सचमुच एक ऐसी घटना घटी है जब हमारा हृदय भी कांप गया था। हंस नाम का एक राजा एक दिन शिकार के लिए गया। वह जंगल में अपने साथियों से बिछुड़कर भटक गया और दूसरे राजा की सीमा में चला गया। वहां के शासक हेमा ने राजा हंस का बड़ा सत्कार किया। उसी दिन राजा हेमा की पत्नी ने एक पुत्र को जन्म दिया। ज्योतिषियों ने नक्षत्र गणना करके बताया कि यह बालक विवाह के चार दिन बाद मर जाएगा। राजा हंस के आदेश से उस बालक को यमुना के तट पर एक गुफा में ब्रह्मचारी के रूप में रखा गया। उस तक स्त्रियों की छाया भी नहीं पहुंचने दी, किंतु विधि का विधान तो अडिंग होता है। संयोगवश एक दिन राजा हंस की राजकुमारी यमुना के तट पर निकल गई और उसने उस ब्रह्मचारी बालक से गंधर्व विवाह कर लिया। चौथा दिन आया और राजकुमार मृत्यु को प्राप्त हो गया। उस नवविवाहिता स्त्री का करुण विलाप सुनकर हमारा हृदय कांप गया। ऐसी सुंदर जोड़ी हमने कभी नहीं देखी थी। वे कामदेव तथा रति से कम नहीं थे। इस युवक को कालग्रस्त करते समय हमारी आंखों में आंसू भी नहीं थम रहे थे। यमराज ने उस समय ये कथा सुनकर कहा कि क्या किया जाए, विधि के विधान की मर्यादा हेतु हमें ऐसा अप्रिय कार्य करना पड़ा। तब दूत के पूछने पर यमराज ने अकाल मृत्यु से बचने का उपाय बताते हुए कहा कि धनतेरस के पूजन और दीपदान को विधि पूर्वक पूर्ण करने से अकाल मृत्यु के भय से छुटकारा मिल जाता है। यमराज पुनः अपने दूतों से कहने लगे हैं कि जिस घर में धनतेरस के त्योहार के दिन सायंकाल में मेरी प्रसन्नता के लिए चार मुख वाला दीपक जलाया जाएगा, उस घर में कभी भी किसी की अकाल मृत्यु नहीं होगी। यह मैं वरदान देता हूँ। तो यमराज के दिए गए इस वरदान के बाद से धनतेरस के त्योहार के दिन सायंकाल में विशेष रूप से यमराज के लिए चार बत्ती वाला बड़ा दीपक जलाने का विधान बन गया। तो धनतेरस के त्योहार के दिन तेरह विशेष दीपक किन किन स्थानों पर किन किन देवताओं के लिए जलाने हैं और चौदहवां जो यमराज का दीपक है उसे जलाने की कौन सी विधि है, सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में अपनी ओर से दे दी है।
और कुछ भक्त अपनी खुशी के लिए और दीपक भी जलाते हैं, तो अपने घर के रीति रिवाजों के अनुसार आप और दीपक भी जला सकते हैं, लेकिन ये दीपक आपको अवश्य जलाने चाहिए। तो इस वीडियो के संबंध में आपका कोई भी प्रश्न हो तो आप कभी भी फोन करके हमसे सारी जानकारी ले सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर आप सामने मोबाइल की स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की धनतेरस त्योहार की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय धनतेरस त्योहार की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।